और दिवाली के देन दिल्ली में प्रदूशन अपने खतरनाक स्थर पर पहुँच गया है तमाम प्रतिबंदों के बावजूद भी दिल्ली और आसपास के इलाकों में आतिश बाजी हुई वहीं पराली जलाने की वज़े से भी हालाद बेकावू हो गया है दिल्ली अंसियार में प्रदूशन का स्थर गंभी इश्रेणी में पहुच गया है घने स्मॉक के कारण विजिबिलिटी बेहत कम हो गई है मौसम विभाग के मताबिक दिल्ली और आसपास के इलाकों में दिपावली की दिन प्रदूशन बेहत खतरनाक स्थर पर पहुच गया कई अलाकों में प्रतिबंद के बावजूद आतिश बाजी हुई पंजाब हर्याना में पराली जलाने से हालात बिगडे हुए है PM10 और PM2.5 का स्थर काफी बढ़ा हुआ है मौसम विभाग का कहना है कि दिल्ली के प्रदूशन में 32% हिस्सेदारी पराली जलानी की है दिल्ली में प्रदूशन के लाने वाले तत्यों की मात्रा अगर ज़्यादा बढ़ती है तो हालात और बिगड़ सकते है और वहीं पठाकों पर बैन होने के बावजूद भी बीती रात हुई आतिश बाजी की वज़े से राज़ुदानी दिल्ली में प्रदूशन का स्थर काफी ज़्यादा बढ़ गया है रात दो बज़े की बात की जाए तो आईटियो पर लगे एर क्वालिटी इंडेक्स की मताबिक पीम 10 और पीम 2.5 का स्थर काफी ज़्यादा बढ़ा हुआ था रात की तक्रीबन दो बज़ चुके हैं और मैं मौदूद हूं आईटियो पर जहां दे सकते हैं कि पीम 2.5 जो है वह 1247 दिखा रहा है तो वहीं पीम 10 की बात की जाए तो वह 1321 तक पहुंच चुका है यानि कि स्थीती जो है काफी गंभीर है आसमान की उपर नजर दाने त सकते हैं कि 1321 दिखा रहा है यानि कि स्थीती काफी गंभीर हो चुकी है अड़ी जोंबार से शुक्रवार शाम छे बजे सिर्फ टीवी नाइन भारतवर्च पार